सिरी हेमकुंड साहवदी जात्रा, सिख पांथना स्वांदत, सारियां तार्मक जात्रा मादे विच्चों सब तो कठन अतेर मांचिक जात्र हैं। जूनतों आद अक्तूबर तक चलन वाली एजात्रा, दुनिया पार दे वकवक हिस्यां तो आई सांगत लेई, उत्तरा अंचल दे रीशी केश्टों शुरू हुंदी है, जिते पहाडानियां, चोटियां, नलकोम दियां, बसां, कारां, साइकल ते मोटर साइकलां दे कापले दोसो त्रेहट किलोमीटर दा सफर करके योशी मठ पहुँच दे है, रास्ते विच सिक संकता बलों थां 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 थे लंगर लगा के परशादे, चाप कोडे, अते खीर पूड़े आं दे स्वादले खाने दा प्रवांद किता जान दे है, कई थामा उपर कारसेवा बाले लंगर लगाये जान देने, जिते रिजानना हजारांदी तदा दे विच लोग पोजन शाके अपनी जात्रा ले अग्गे चाले पहुँदेने। इस्तों अग्गे जान ले खच्रां, बच्यानों ले जान ले कंडी, बजुर्गान ले पाल की वर्गियां सुहूलतां बेत्मताबक मिल दियें। खच्रां दे गड़ पाईयां हुईयां टलियां दी टुनकार, अते संगतां दे मुहों निकल दे सतनाम भाहिगुदे जाप एस वातावर नों हूर रमनीक बना देने। माननों मकमल मानसिक शांती परदान कर देने इह नजारी। अग्गे की होवेगा। इदेखन दी तीवर खिच देनाल तेरा किलो मीटर दा पहाड़ी सफर गोविन ताम बिच जाके स्मापत हुंदा है। इते गुर्दवारा साथ दी स्तरान तो बिणा शोटे शोटे गैस्ट हाउस दे होटल ने जिते एक रात विश्राम कर्मतोबाद अगला पांज किलो मीटर दा लंबा सफर शुरू हुंदा है। गुलुकोज, टाफिया, मिनरल वाटर जहां बरसातियां लेके एत्थों अग्गे नू चाले पाए जान देने। एक पसे उच्चियां पहाड़ी चोटियां, दूजे पसे दूंगी बगदी अलक नदा नदी। इना उसमी इन जार्यानों देखके लगदा है कि तर्ती दे सहपंदा कोई अंत नहीं। ते नाली ख्याल पैदा हुंदा है कि जेकर एक भी कदम अवेसले होके पट्टे हा, ता जिंदगी दा आखरी सा भी तर्ती ते पहुंचन तो पहला निकल जाओ। क्योंके समुंदर तालतों 18,300 फुट दिये चाईते जाके हेठा देखना भी खत्रे तो खाली नहीं। के गबरू भी एस ओखी चड़ाई समें खच्रां दी स्वारी करते नें, ते कोई सतर साला बाबे भी नौजवाना तो मूरे जाके जवानी वेले खादियां खराकनाते मान करते ने। सत पहाड़ी चोटियां दे विचाले हेम पाव वर्फ कुंड पाव तला एस अस्थान नू लब ले आ गया है हेम कुंड पाव वर्फ दा तला एस अस्थान दा ना दिता गया है नंदा सिंग अलक नंदा नदी दे कनारे वसे शोटे जे पेंड पंडार दे वसनीक ने। जदो तो एस स्थान ते हेम कुंड साहब दे खोज कार्द शुरू होएने ओदो तो पाव नंदा सिंग दे पेता नंबरदार्त सरदार रतन सिंग 1922 वेच एस अलाके दे जानू होन कार्ण एस स्थान नू लब बन वाले मोरी सांत सोहन सिंग ते बाबा मोदन सिंग न मिलक गुरू कर दे काम विच अपनिया स्वामा दे रहे सन। 19 शत्तितो लेके 1960 तक पाईनन्दा सिंग ने एस स्थान लेई वी बढ़िया बढ़ मुलिया स्वामा देतिया। सतकार योग, सार्थ संगर जीओ, वाई गुरू जी का खालता, वाई गुरू जी की पते, बहुत बहुत सुक्र गुजा रहा है। आप लोगों ने अपने जीवन सबर करने के लिए इस महान तपवस्तान हेमकुन साइब के दसन करने के लिए आये हैं। इस सस्तान के दसन करने से मनों कामना फोरण होती है, जो भी आप लोग बर्दान साथे हैं, सब को बर्दान मिलता है। इस सस्तान में गुरू गोविन सिंग महाराज जी ने अपने पूर्वले जनम में तप किया है। और भगवान लक्षमन जी ने भी अपने पूर्वले जनम में तप किया है। तो गुरू गोविन सिंग महाराज जी ने पूर्वले जनम में दुर्वले जनम में तप किया है। और बगवान लक्ष्मन जी ने भगवान शयशनाक के रूप में पहले जमाने में तर्ब दिया है तो शयशनाक का अफटार होतार लक्ष्मन और दुर्दमन का अफटार होगा गृ। गोबिन सिंह है इस तकवस्थान के बारे में एक भाई भीड़ सिंह ज्यानी राहा करते थे अमिंस्थार में उन्होंने जब दसमगरन को पढ़ा है थो दसमगरन के बीच यह बिठ्टिटिल नातक है बिठ्टिल नातक के सट्रम अध्याई में गोबिन सिंह आरज जी ने अप मैं अपनी कथा बखानू, आपका मतलब यह है, जब गुरु जी ये संसार में पेदा गुई है, तो उन्हों ने धन की रक्षा किया है, जिन्नों धरम बचाया है, और उसके बाद अपना दसम गरंद का रखना किया है, दसम गरंद में सारी जेवी जेताओं की कथा लिखी है, अकालपूर की चोड़िसों तारों की कथा लिखी है, उसके बाद गुरु जी कहते हैं, अब मैं अपनी कथा बखानू, तो गुरु वाक्त, अब मैं अपनी कथा बखानू, तब तब यह बिद मही आनू, फे में पुंट परवत है जहां, सप्त श्रिंग सोवत है तहां, तात मात मोरी अले करादा बोविद्योगु सारना सादा एक समाई में, गुरु तेग बाद मादब गुजुरी जी ने बाबा बकादे में पाईसा तब किया है, उन्होंने इस लिए तब किया है, जब इस संसार में पाप बढ़ गया है, धर्म की आने होने लगे हैं, तो उ जिन जो करी अभकी सेवा, तांते पठन भय को देवा, तिन पर्व जब आईस मोई दिया, तब हम जनम करू में लिया है, फिर कहते हैं, चितना भयो हम रो आवन के चुभी रही सुर्ची परू चरंग में, जोंचों पर्व हमको समझायों, इमके कै यह लोग पठायों अका भयो में जोर कर बतन काहा सिन्याय पंचले तब जगत मों जत्म करूं साई, जिवा कारण पर मों पठायों तमें जगत जनम धरी आयो, जिन दिन गह तिन में कई और किसे भय न गयो, जो हमको परमेश्वर उतर है ते नरकुन में पढ़ है, मोको दाज्टबन का जानों याम में बिन रन पठानों, मैं हूं परमपूर को दासा देखना जगतमा सा, के यी परकास हमाला भयोग पतना स्वर्भी के भावलयू, बोलो वाईगुर्जी का कालता, वाईगुर्जी की फते, तो साथ थंगत जियो, ये सब्द है, इस सब्द को मनन करने वाले एक भाई जिसको सब्स्रिंग लिखा है, और उसी जगे पर राजा पांडु ने भी तफिया है, तो ऐसी जगे को हमको खोज करनी चाहिए, नहां कहें ऐसी जगे मिले, वह हमने सेवा करनी है, क्यों करनी है, हमारे गुर्भी गोर्भी सिंग माराची ने पूर्बले जनम में कारवान टब्तिया है, हमको उस तपस्ताम की कोज करनी चाहिए, तो भाई बीर सिंग जीव खुद अपने आप गुणने लगा है, लेकिन उसको नहीं मिला है, भाई बीर सिंग आजी पहले कहां गए है, काश्मिर, काश्मिर बड़ जादा पड़ता है, लेकिन वहां उनको तो ऐसी जगह नहीं मिली है, फिर कहां गए वो नैपाल की पाड़ियों में, ऐसी जगह नहीं मिली है, तो बिदर भी ठक गए है, उसके बाद क्या हुआ कि 1932 में एक सद्दार टारा सिंग नहुरतम बदिनात यात्रा के लिए आये हैं, उस समय बदिनात के और मारा के और अ उनको राटे में मिल गए, उनने कहा ची तुम कहा जा रहे हूँ, उनने कहा हम लोगपाल जा रहे हैं, पर लोगपाल फिर उनने जिसा बदाई की इदर लोगपाल है, और तुम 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 त लोगपाल में बर्दान मिलता है, तो उनके साथ आ गई, उनके साथ वहां देखा उनोंने लोगपाल में ही, और लोगपाल का दिरिशी जो देखा उनोंने, उन्हें मन में ये आया, कि भाई बेशिंग तपव अस्तान धून रहे हैं, वो सकता है कि यही तपवस्तान है, फिर वो यहां से जाकर के पनलाब गए और बाई भी जिंग के पाद गए, कहा कि तुम कहां कहां दूर रहे हैं, गड़वाल में ये लोगपाल नाम अस्तान है, बाउट सुनर अस्तान है, वो सकता है कि हमार गुरु जो निवहां तप किया अब भाई भी जिंग को यह लगा है कि वहां स्थपश्ति करने के लिए कौन जाएगा, उनको मिल गया हवलदार मोदन सिंग और संसुन सिंग, ये 1936 में उनोंने बेजा है, तो पहली क्या पावन आया हवलदार मोदन सिंग आया, वो माज के मैने में आये थे हमारे गाहों म में नहीं, लेकर माज के में यहां सब बर्फि बर्व था, उपर नौटपाल न पहुंच पाई, फिर यहां से वापस गई, बापस जाते विए उनोंने खी हो, मेह पएजने पीदा जाने करने का रस्त लाया नसीग डाने कर रस्ता खुलता है, फिदा जीने जाक रस्ता करन जाना और वहां ग्यूंडार गहों में नमंदार रतम सिंग है उसको मिलो उसको श्यास लेकर के हेंपुन देखने के लिए तब असार के मेने में कौन आया संत सोन सिंग उसको दे गए उनोंने देखा बड़ा सुन्दर अस्थान है कोई को बड़ा विश्वास हो गया कि यही पिर वह दो बाहि भे सिंग को एलिगरा क्या जोशिमच से है और कहा कि यह थाता आता यह हायः मुद कि एलिगरा क्या रही है तो बाहि भे सिंग वही अन्यों को प्रशिया करता दृण कर दम साम सिंगे नाम ऑर और लिए कि we gewe kis दो यह बनाए हुए थोड़ा साम अब रुपय जब आये ना तो रुपय प्राफ्ट करने के लिए जोश मट गए और रुपय प्राफ्ट करके रुपय जो है जोश मट में जब का दिया है फिस अब भीमलार में आये और बेक्टिकों एकटा करके और आखी चड़ो उपर जाएंगे और वहां लग्षमाजीर का मंदिर बनाएंगे ऐसा बोला ना उन्होंने अजब जोट पाल में गए ना पांसाथ आजनी गाओं के और संद्रों सिंग फिता जी को पिता जी का नाम दा रतं इस रतं सिंग यहां फरे गुर्दवारा बनेगा मजूदा हेमकुंड साहिब गुर्दवारा साहिब दी निग्रानी विच्ची ही बने हाना